प्रिय शिक्षार्थियों, NIOS के इस स्टूडियो में मैं डॉक्टर नीलेश कुमार आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। आज हम सब लोग पाठ 27 रस परिचय इसके संदर्भ में हम चर्चा करेंगे। रस परिचय अर्थात रस किसे कहते हैं, हम रस का परिचय प्राप्त करेंगे। रस किसे कहते हैं, रस के संदर्भ में इसका अर्थ क्या है, विभिन्न आचार्यों ने रस को किस अर्थ में परिभाषित किया है, उसके क्या अर्थ निकाले हैं, उसकी कितनी संख्या है, संख्या के संदर्भ में जो मतभेद हैं, जो मतैक्यता है उस पर भी चर्चा होगी, जो मतभेद हैं उस पर भी हम लोग चर्चा करेंगे, और रस सूत्रों के संदर्भ में उस पर जो अन्य विचार उत्पन्न हुए हैं रस सूत्र पर, इन सभी विषयों पर हम प्रस्तुत पाठ में हम सभी लोग इस पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले रस कहते किसको हैं, रस किसे कहते हैं, रस की व्युत्पत्ति क्या है, हम इस पर चर्चा करते हैं। तो रस्यते आस्वाद्यते इति रसः, यह रस की व्युत्पत्ति है। अन्य व्युत्पत्तियां भी हैं। तो रस्यते आस्वाद्यते इति रसः, जिन पदार्थों का आस्वादन किया जाता है उसे रस कहते हैं। ये सामान्य रूप से यह जो लौकिक रस है, जो छह तरीके के जो रस होते हैं जिनको हम भोज्य के रूप में, भोजन के रूप में जिन रसों को ग्रहण करते हैं, उसका अर्थ लिया जाता है रस्यते आस्वाद्यते इति रसः। जिन पदार्थों का आस्वादन किया जाता है उसे रस कहते हैं। और व्युत्पत्तियां हैं, रस्यते अनेन इति रसः, रस की इस प्रकार से भी व्युत्पत्ति की जाती है कि जिन पदार्थों के द्वारा, जिनके द्वारा आस्वादन किया जाता है उसे भी रस कहते हैं। रसनम रसः आस्वादः, जो आस्वाद योग्य है उसको रस कहते हैं। इस आधार पर आस्वाद से तात्पर्य है जिसका हम अनुभव करते हैं। तो यह जो व्युत्पत्ति है यह काव्य शास्त्र के आधार पे यह उचित प्रतीत होता है कि जो आस्वाद योग्य है उसे रस कहते हैं। इस आधार पर श्रृंगार आदि को रस कहा जाता है, क्योंकि इन रसों का अध्ययन करने के बाद, इन रसों को पढ़ने और सुनने से हमको जो आनंद की अनुभूति होती है, तो रस क्या है, जिसका हम आनंद ले, जिसका हम अनुभव करें।
तो आस्वाद योग्य होने के कारण ही इसको रस कहा जाता है। तो जो आस्वाद के योग्य है उसको रस कहते हैं। इस आधार पर श्रृंगार आदि को रस कहा जाता है, क्योंकि वे आस्वाद के योग्य हैं, आस्वाद के अनुरूप हैं। अब रस के इतिहास के संदर्भ में बात करते हैं, इसकी उत्पत्ति के संदर्भ में बात करते हैं। तो यह पूर्व विदित है कि जब भी किसी साहित्य की रचना होगी तो उसमें अप्रत्यक्ष रूप से रस का विवेचन अवश्य होता है, रस उसमें निहित होता है। किसी काव्य को पढ़कर, सुनकर जो हमें अनुभूति होती है, चाहे वह आनंद की अनुभूति हो, चाहे हास्य की अनुभूति हो, चाहे करुण की अनुभूति हो या श्रृंगार की अनुभूति हो, जो अष्टविध रस हैं, नवविध रस हैं, उन्हें जो अनुभूति होती है वही रस है। तो काव्य का जो सबसे प्राणभूत तत्व है वह रस होता है। काव्यशास्त्र के प्रायः सभी आचार्यों ने एक मत से इसे स्वीकार किया है। जिस प्रकार दूध का सबसे प्रमुख या सार तत्व घृत होता है, उसी प्रकार काव्य का सबसे प्रमुख तत्व रस होता है। एक सुंदर उदाहरण के माध्यम से समझाया गया है कि जैसे दूध दूध को जब हम अलग-अलग प्रक्रिया से जब वह गुजरता है तो उसका जो सबसे प्रमुख तत्व निकल के आता है दूध का, वह घी होता है। घी को पुनः और परिवर्तित नहीं किया जा सकता है। दूध का जो सबसे उत्कृष्ट परिवर्तित रूप है वह घृत होता है। उसी प्रकार से काव्य का जो सबसे सारभूत तत्व है वह रस होता है। काव्य के हम लोग चाहे कितने भी अंग और उपांगों का वर्णन कर ले, काव्य के गुण, अलंकार, जो भी काव्य के भेद हैं उनका हम वर्णन कर ले, उनसे जो प्रमुख तत्व निकल कर बाहर आता है, एक सहृदय को, एक पाठक को जो अनुभूति होता है, जो उसको प्राप्त होता है, वह होता है रस। इसीलिए काव्य का सारभूत तत्व रस को कहा गया है। काव्यशास्त्र के इतिहास में रस सिद्धांत का प्रवर्तन सबसे पहले भरत मुनि ने किया था। यद्यपि राजशेखर ने अपने काव्य मीमांसा में नंदिकेश्वर को रस का निरूपण करने वाला प्रथम व्यक्ति कहा है। रस का विवेचन प्रथमतः सबसे पहले अगर किसी ग्रंथ में उद्धृत होता है, लिखित रूप में प्राप्त होता है, तो वह भरत मुनि के नाट्यशास्त्र में दिखाई पड़ता है। किंतु राजशेखर ने अपने ग्रंथ, राजशेखर की ग्रंथ का नाम काव्य मीमांसा है, उन्होंने अपने काव्य मीमांसा में नंदिकेश्वर को रस का निरूपण करने वाला प्रथम व्यक्ति माना है। अर्थात उन्होंने भरत मुनि से पहले भी नंदिकेश्वर को माना है।
भरत मुनि ने रस के संदर्भ में जो कहा है कि भरत के अनुसार रस के बिना किसी अर्थ का प्रवर्तन काव्य में नहीं हो सकता है। यदि हमें आनंद की अनुभूति, रसानुभूति नहीं होगा तो हम काव्य क्यों पढ़ेंगे? इसीलिए उनकी उक्ति है कि न ही रसादते कश्चिदर्थ प्रवर्तते। बिना रसानुभूति के, बिना रस के अनुभूति के कोई भी काव्य किसी अर्थ में प्रवर्तित नहीं हो सकता है। किसी भी अर्थ का प्रवर्तन काव्य में नहीं हो सकता है। आचार्य भरत मुनि ने अपने नाट्यशास्त्र के षष्ठ अध्याय में रस का विस्तृत विवेचन किया गया है। नाट्यशास्त्र के विषय में पूर्व में चर्चा हो चुकी है, जिसमें 36 अध्याय हैं। प्रस्तुत अध्याय ग्रंथ के छठे अध्याय में रस का विस्तृत विवेचन प्राप्त होता है। इस भरत मुनि के रस सूत्र के आधार पर ही, रस सिद्धांत को ही आधार बना करके ही बाद के परवर्ती जो आचार्य हुए, काव्यशास्त्र के जितने आचार्य हुए, भामह, वामन, दंडी, जितने भी परवर्ती आचार्य हुए, सभी ने भरत मुनि के इस रस सिद्धांत को स्वीकार किया और इसको अपने काव्यों में स्थान दिया और इसको पल्लवित पुष्पित करके रस को काव्य का अनिवार्य तत्व माना। अर्थात काव्य का जो सबसे प्राणभूत तत्व है, जो सबसे प्रमुख तत्व है, जिसके बिना काव्य की रचना नहीं हो सकती है, वह रस होता है। भरत मुनि ने रस सूत्र का जो निष्पादन किया, जो रस सूत्र की उन्होंने रचना की, वह है विभावानुभाव व्यभिचारी संयोगाद रस निष्पत्ति। अर्थात विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भावों के संयोग से रस की निष्पत्ति होती है। अब ये विभाव क्या है, अनुभाव क्या है और व्यभिचारी भाव क्या है, और इनके संयोग से अर्थात इनके मिलने से रस की उत्पत्ति होती है। तो यहाँ संयोग की और निष्पत्ति की इन्हीं दो शब्दों को आधार बना करके परवर्ती जो भी सिद्धांत इस रस सूत्र के विषय में उत्पन्न हुए हैं, वह इन्हीं दो शब्दों को लेके चला है कि उन्होंने भरत मुनि के रस सूत्र में संयोगात और निष्पत्ति का क्या अर्थ किया है। सबसे पहले हम रस सूत्र की व्याख्या देखते हैं कि विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भावों के साथ, व्यभिचारी भावों के साथ में या संयोग से रस की निष्पत्ति होती है। अब विभाव किसे कहते हैं? तो कह रहे हैं जिनके द्वारा कायिक, वाचिक और सात्विक अभिनयों का विभावन होता है, ज्ञान होता है, उनको विभाव कहते हैं। कायिक अर्थात काया के द्वारा शारीरिक, वाचिक अर्थात वाणी के द्वारा, और सात्विक अर्थात जब हम मुस्कुराना, जो हमारे शरीरगत जो भाव दिखाई पड़ते हैं, तो जब कायिक, वाचिक और सात्विक अभिनयों के द्वारा जिसका विभावन होता है, जिसका ज्ञान होता है, उसको हम विभाव कहते हैं।
विभाव के दो भेद हैं, आलंबन विभाव और उद्दीपन विभाव। आलंबन विभाव किसे कहते हैं? आलंबन मतलब सहारा। तो रस की उत्पत्ति के लिए दो लोगों का आवश्यक होना आवश्यक है। वे कौन कौन से हैं? नायक और नायिका। तो आलंबन विभाव के अंतर्गत नायक और नायिका का होना आवश्यक है। बिना नायक के या बिना नायिका के एक दूसरे का वो सहारा नहीं बन सकते हैं, रसानुभूति नहीं हो सकती है। तो आलंबन विभाव के लिए नायक और नायिका का होना आवश्यक होता है, जो एक दूसरे के सहारे हैं, क्योंकि बिना नायक और नायिका के रसानुभूति नहीं हो सकती है, रस की उत्पत्ति नहीं हो सकती है। अब केवल उन दोनों के होने से ही रस की उत्पत्ति नहीं होगी, उन भावों को उद्दीप्त करने वाले जो होते हैं, कैसे उनके अंदर प्रेम भाव उत्पन्न हो नायक और नायिका के, तो उसको उत्पन्न करने का जो भाव है, जो विभाव है, उसको हम उद्दीपन विभाव कहते हैं। उद्दीपन विभाव के अंतर्गत चंद्रोदय अर्थात चंद्रमा, नदी, पर्वत, वसंत, उद्यान आदि जो है, यह उद्दीपन विभाव है। यदि हम इसको सामान्य रूप से सोचें तो जब नायक और नायिका किसी रमणीय स्थान पे, किसी सुंदर स्थान पर मिलते हैं, तो उस सुंदर स्थान को देख करके उनके मन में जो भाव उत्पन्न होते हैं, यदि आप किसी विभत्स जगह चले जाइए तो क्या वहाँ मन में रस विषयक भाव उत्पन्न होगा? नहीं होगा, वो तो विभत्स हो जाएगा। तो नायक नायिका के रूप में उनके अंदर जो रसानुभूति, उनके अंदर प्रेम की अनुभूति होना है, उन भावों को उद्दीप्त कौन करता है? उद्दीपन विभाव। तो चंद्रमा जो है, चंद्रमा को देख करके मन में रति आदि की अनुभूति होती है। नदी, पर्वत, बसंत, उद्यान, ये जो है, ये भावों को उद्दीप्त करते हैं, इसलिए इन्हें उद्दीपन विभाव कहा जाता है। अब विभाव की चर्चा हो गई। अब विभाव के बाद आता है अनुभाव। अनुभाव किसे कहते हैं? विभाव के बाद ही अनुभाव की उत्पत्ति होगी। ऐसा नहीं हो सकता कि अनुभाव पहले उत्पन्न हो जाए और विभाव बाद में उत्पन्न हो जाए। तो विभाव के बाद जो क्रिया होती है, कारण के बाद जो कार्य होता है, अनुभाव की उत्पत्ति में जो कारण है वह विभाव है, और विभावों का जो कार्य रूप है वह अनुभाव है। तो अनुभाव कहते हैं जब नायक और नायिका परस्पर आपस में मिलते हैं तो उनके मिलने से जो अनुभाव उत्पन्न होता है वो अनुभाव क्या है? कटाक्ष, एक दूसरे को देखना, भुजाक्षेप जो आलिंगन है, एक दूसरे को देख के शरीर में जो रोमांच की अनुभूति होती है, स्वेद, कभी-कभी एक दूसरे को प्रथम दृष्टया देखने में, प्रथम बार देखने में जो घबराहट होती है, स्वेद होती है, कंपन होता है, उसके अतिरिक्त जो अश्रु उत्पन्न होता है एक दूसरे से मिलने पे, और मूर्छा आदि जो है, यह अनुभाव है। अनुपश्चात भवंत इति अनुभाव।
विभावों के बाद, विभाव रूपी कारण के बाद जो कार्य उत्पन्न होता है उसे अनुभाव कहते हैं। नायक और नायिका के मिलने के बाद जो उनके कायिक व्यापार होते हैं, उनके शरीर में जो परिवर्तन आता है, शरीर के माध्यम से जो परिवर्तन दिखाई पड़ता है, वही अनुभाव कहलाता है। जो कायिक व्यापार है वही अनुभाव होता है। ये अनुभाव कटाक्ष, भुजाक्षेप, रोमांच, स्वेद, कंपन, अश्रु और मूर्छा आदि और अन्य भी अनुभाव प्राप्त होते हैं। अब इन विभाव और अनुभावों के बाद जो व्यभिचारी भाव उत्पन्न होता है, जो रसों में, सभी रसों में मुक्त रूप से विचरण करता है, वह व्यभिचारी भाव कहलाता है। विविधम आभिमुख्येन चरन्ति इति व्यभिचारी। जो रसों में भिन्न भिन्न रूपों में विचरण करता है वह व्यभिचारी भाव कहलाता है। प्रत्येक रस के विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भाव अलग-अलग होते हैं। इन व्यभिचारी भावों की संख्या 33 मानी जाती है। यह निर्वेद, ग्लानि, शंका, असूया आदि के भेद से 33 भेद प्राप्त होते हैं। तो व्यभिचारी भाव से तात्पर्य है कि विभाव और अनुभाव के बाद जो कार्य रूप में दिखलाई पड़ता है, जो आपके शरीर के माध्यम से क्रिया रूप में, कार्य रूप में दिखलाई पड़ता है, वही व्यभिचारी भाव होता है। और वह व्यभिचारी भाव कितनी है संख्या में? 33 है। निर्वेद है, ग्लानि है, शंका है, असूया है, इसी तरीके से इसके भेद 33 माने जाते हैं। अब आचार्य मम्मट ने, विभिन्न आचार्यों ने रस के स्वरूप के संबंध में चर्चा की है। आचार्य मम्मट के अनुसार रस का स्वरूप निम्न है। कारणान्यथ कार्याणि सहकारिणी यानि च रत्यादेह स्थायिनो लोके तानि चेन्नाट्य काव्ययोः विभावा अनुभावास्तत् कथ्यन्ते व्यभिचारिणः व्यक्तः स तैर्विभावाद्यैः स्थायी भावो रसः स्मृतः। कह रहे हैं लोक में जो कारण कार्य और स्थायी भाव, सहकारी भाव दिखाई देते हैं, वही जब काव्य में परिवर्तित होते हैं तो वही विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भावों के रूप में प्रस्फुटित होते हैं। अब कह रहे हैं व्यक्तः स तैर्विभावाद्यैः स्थायी भावो रसः स्मृतः, अर्थात इन विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भावों से व्यक्त जो स्थायी भाव है वही रस कहलाता है।
स्थायी भाव किसे कहते हैं? वह भाव जो हम लोगों के मन में चिरकाल से स्थित रहते हैं और अनुकूल सामग्री पाते ही वह उत्पन्न हो जाता है, इस उसे ही स्थायी भाव कहा जाता है। तो जो विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भाव, इनसे व्यक्त जो स्थायी भाव है वही रस कहलाता है। रसानुभव के स्वरूप रस की उत्पत्ति के संदर्भ में चर्चा की गई है कि विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भावों से अभिव्यक्त सहृदयों में रति, शोक आदि स्थायी भाव वासना रूप में विद्यमान रहते हैं और रसानुभूति पर्यंत ये भाव स्थिर रहते हैं, इसलिए स्थायी भाव कहलाते हैं। स्थायी भाव से तात्पर्य है जो आपके मन में पूर्व से ही स्थित हो, लेकिन वह उत्पन्न कब होंगे? वह उत्पन्न होंगे जैसे ही आप उसके अनुकूल भाव को देखते हैं, वह भाव आपके समक्ष उपस्थित होता है, वह उत्पन्न होने लगता है। ये स्थायी भावों की संख्या नौ है। रतिर्हासश्च शोकश्च क्रोधोत्साहौ भयं तथा जुगुप्सा विस्मयश्च अष्टौ प्रोक्ता समोपि च। आचार्य विश्वनाथ ने अपने साहित्य दर्पण में रसों की संख्या नौ माना है और उनके स्थायी भावों की संख्या भी नौ मानी है। वे कौन कौन है? रति, रतिर्हासश्च, रति, हास, शोक, क्रोध, उत्साह, भय, जुगुप्सा, विस्मय, ये आठ हुए और समोपिच और सम नामक नवा स्थायी भाव है। ये आपको पहले ही ज्ञात है कि रसों की संख्या के संदर्भ में मतभेद रहा है। आचार्य भरत मुनि ने अपने ग्रंथ नाट्यशास्त्र में आठ ही रसों का वर्णन किए हैं। उनके अनुसार रसों की संख्या आठ है और स्थायी भावों की भी संख्या आठ है। वे आठ जो रस रहे हैं वह पूर्व में आपको बतलाए गए हैं। श्रृंगार, हास्य, करुण, रौद्र, वीर, भयानक, उत्साह आदि जो रस हैं, ये आठ रस उन्होंने माने हैं। उन्होंने शांत रस को रस के रूप में स्वीकार नहीं किया है, क्योंकि नाट्य में शांत रस का मंचन नहीं हो सकता है। अलंकारवादियों के अनुसार लौकिक जीवन का अनुभव या ज्ञान चार विधियों से होता है। जैसे कहा गया पूर्व में कि विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भाव से अभिव्यक्त जो स्थायी भाव है उसका जो ज्ञान होता है वह ज्ञान हमें चार प्रकार से प्राप्त होता है। लौकिक जीवन में हमें जो भी अनुभव होते हैं, जो भी ज्ञान का अनुभव होता है, वह हमें चार ही विधियों से प्राप्त होता है। और वह चार विधि क्या है? सम्यक ज्ञान, मिथ्या ज्ञान, संशय ज्ञान और सादृश्य ज्ञान।
सम्यक ज्ञान क्या है? कि जो अच्छे तरीके से हम जानते हैं, यथार्थ ज्ञान जिसको कहते हैं, यथार्थ ज्ञान। जैसे हमने कहा यह राम है, यह वृक्ष है, जिसको हम जान रहे हैं, जिसमें हमें कोई संदेह ही न हो, उस ज्ञान को सम्यक ज्ञान कहते हैं, यथार्थ ज्ञान कहते हैं। जैसे हमने कहा यह राम है, यह वृक्ष है, यह पुष्प है, यह कमल है, तो यह इस प्रकार का ज्ञान क्या है? यह सम्यक ज्ञान है, यथार्थ ज्ञान है। ज्ञान की दूसरी जो भेद है वह है मिथ्या ज्ञान। मिथ्या ज्ञान कहते हैं भ्रमात्मक ज्ञान को। जब हम भ्रम में किसी अन्य वस्तु का अन्य वस्तु समझ ले, किसी दूसरे वस्तु को कोई अन्य वस्तु समझ ले, इसको भ्रमात्मक ज्ञान कहते हैं। इसको हम मिथ्या ज्ञान कहते हैं। मिथ्या ज्ञान में क्या होता है, हमें सीधे वस्तु का परिवर्तित रूप, एकदम विपरीत रूप ही समझ में आता है, उसमें संदेह नहीं होता है, उसको हम मान लेते हैं, जैसे हम कहते हैं गलत ज्ञान मिलना। जैसे रस्सी में सर्प की प्रतीति, अंधेरे में आप जा रहे हैं, अगर रस्सी मार्ग में पड़ा है, आप यह नहीं सोचेंगे कि यह रस्सी है, आप सीधे आपको एक मिथ्या ज्ञान होगा कि अरे यह तो सर्प है। तो रस्सी में जो सर्प की प्रतीति है, रस्सी में जो सर्प का ज्ञान है, वह मिथ्या ज्ञान होता है। ज्ञान की जो तीसरा भेद है, ज्ञान की जो तीसरी विधि है, अन्य किन विधियों से हमें ज्ञान होता है? संशय ज्ञान। संशय ज्ञान किसे कहते हैं? अनिश्चयात्मक ज्ञान, जो भ्रमात्मक ज्ञान होता है, जो संदेहात्मक ज्ञान होता है। जैसे हम कहें अंधेरे में रस्सी देख के यह रस्सी है या सर्प है, जब हमारे मन में यह संदेह उत्पन्न हो जाए, संशय उत्पन्न हो जाए कि यह रस्सी ही है या सर्प है, जब इस प्रकार का अनिश्चयात्मक ज्ञान हो। मिथ्या ज्ञान में निश्चय ज्ञान होता है, भले ही वह गलत हो, लेकिन संशय ज्ञान में अनिश्चयात्मक ज्ञान होता है, उसमें निश्चय हो ही नहीं पाता है कि यह सर्प है कि यह रस्सी है। अंधेरे में अगर कोई लकड़ी का खंभा खड़ा है तो हम अंधेरे में यह अनिश्चयात्मक ज्ञान होता है कि यह पुरुष है, यह कोई व्यक्ति है या यह खंभा है, यह लकड़ी का खंभा है। तो जो अनिश्चयात्मक ज्ञान होता है उसको ही संशय ज्ञान कहा जाता है। और सादृश्य ज्ञान, कई बार हम किसी वस्तु को देख करके हम किसी अन्य स्थान पे जाते हैं और वहाँ वही वस्तु देखते हैं, तो हम क्या करते हैं, सादृश्य ज्ञान। सादृश्य ज्ञान के आधार पे हम कहते हैं कि अरे यह वस्तु, इस वस्तु को तो हमने और भी कहीं देखा है। जैसे उदाहरण के रूप में है गौ इव गवयः, गौ से तात्पर्य है गाय। कोई व्यक्ति गाय को देखा है और किसी अन्य स्थान पर जाता है और वहाँ वो गवय अर्थात नील गाय, जो खेतों में चरते हैं नील गाय नील गाय को देखता है तो वह क्या सादृश्य ज्ञान के आधार पर क्या कहता है कि अरे ये तो गाय के समान है, तो जो गाय के समान लक्षण वाला है ऐसा यह नील गाय है। तो जो इस प्रकार का ज्ञान होता है वह सादृश्य ज्ञान कहलाता है। आगे रस विषयक मतभेदों पर चर्चा होगी कि जो रस सूत्र है, विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भावों के संयोग से रस की निष्पत्ति होती है, उत्पत्ति होती है, अनुमिति होती है, अभिव्यक्ति होती है, यह चार भेद प्राप्त होते हैं। भरत मुनि के नाट्यशास्त्र पे परवर्ती कई आचार्यों ने उस पर अपने विचार दिए, जिसमें चार प्रसिद्ध जो विचार हैं वह उल्लिखित किए गए हैं रससूत्र के संदर्भ में। पहला है रससूत्र विवरणे चत्वारः वादाः प्रसिद्धाः सन्ति। रससूत्र के विषय में चार वाद प्रसिद्ध हैं, चार सिद्धांत प्रसिद्ध हैं, ते अभिनव भारत्याम उपलभ्यते। और ये चारों सिद्धांत अभिनव गुप्त के अभिनव भारती नामक ग्रंथ में उपलब्ध होता है। रस उत्पद्यते इति भट्ट लोल्लटः। एक आचार्य हैं अभिनव गुप्त, भट्ट लोल्लट, इन्होंने इनकी जो सिद्धांत है उन्होंने उत्पत्तिवाद माना है, अर्थात उनके अनुसार रस की उत्पत्ति होती है। तो रस उत्पद्यते इति भट्ट लोल्लटः, आचार्य भट्ट लोल्लट का सिद्धांत उत्पत्तिवाद है। रसः अनुमीयते इति श्री शंकुकः, रस की अनुमिति होती है, अनुमान होता है, यह श्री शंकुक का, आचार्य शंकुक का मत है। रसो भुज्यते इति भट्टनायकः, आचार्य भट्टनायक का जो रस विषयक मत है भुक्तिवाद, कि रस का उपभोग होता है, भोजकत्व व्यापार होता है, इसलिए भुक्तिवाद भट्टनायक का सिद्धांत हुआ। और रसः अभिव्यंजते इति अभिनव गुप्त, और अभिनव गुप्त ने रस की अभिव्यक्ति माना है। ये चार प्रमुख सिद्धांत है रस के उत्पत्ति, रस विषयक रस के उत्पत्ति के संदर्भ में, जिस पर हम आगे चर्चा करेंगे। उत्पत्तिवाद, उत्पत्तिवाद आचार्य भट्ट लोल्लट का एक प्रमुख सिद्धांत है। आचार्य भट्ट लोल्लट मीमांसक मतानुयायी हैं, अर्थात वे मीमांसक मत को मानने वाले हैं। उन्होंने भरत के रस सूत्रों में जो संयोगात पद है उसका अर्थ उन्होंने उत्पाद्य उत्पादक संबंधात माना है और निष्पत्ति का अर्थ उत्पत्ति किया है, उत्पत्ति माना है।
आचार्य भट्ट लोल्लट के मत में रस मुख्य रूप से अनुकार्य राम आदि में रहता है। अनुकार्य से तात्पर्य है जो मूल व्यक्ति है। आज वर्तमान में राम, सीता, लक्ष्मण आदि पात्र नहीं है, लेकिन आज भी हम उनके नाट्य का मंचन देखते हैं तो जो मूल पात्र हैं उनके लिए अनुकार्य शब्द का प्रयोग किया गया है। तो इस मत में रस मुख्य रूप से अनुकार्य राम आदि में रहता है और उनका अनुकर्ता होने से, उनका अनुकर्ता अर्थात अनुकरण करने से, गौण रूप से, सहायक रूप से नट आदि में भी रस की स्थिति मानी जाती है। नट अर्थात जो पात्र राम आदि का अभिनय करते हैं, जो अभिनेता होते हैं, उन्हें नट के रूप में प्रयोग किया जाता है उनके लिए शब्द। तो नट आदि में भी रस की स्थिति मानी जाती है। आचार्य भट्ट लोल्लट का जो उत्पत्तिवाद विषयक सिद्धांत है, उनका विचार ये था कि रस जो है वह मुख्य रूप से अनुकार्य आदि में रहता है। रस की जो अनुभूति होती है वह मुख्य रूप से राम आदि में ही रहेगा और गौण रूप से, क्योंकि जो अभिनेता उनका मंचन करते हैं, जो राम और सीता के रूप में उनका मंचन करते हैं, गौण रूप से उनके अंदर भी रस की अनुभूति होती है, उनके अंदर भी रस की स्थिति मानी जाती है। परंतु सामाजिक को जो दर्शक है, जो देखने वाला दर्शक है, उसको रस की अनुभूति हो रही है कि नहीं, उसको रस की उत्पत्ति हो रही है कि नहीं, इस विषय में आचार्य भट्ट लोल्लट ने कोई भी विचार नहीं प्रस्तुत किया है, क्योंकि उन्होंने रस की उत्पत्ति तो राम में माना और अंग रूप में, गौण रूप से उन्होंने अभिनेता में माना। तो जब रस की अनुभूति मुख्य रूप से राम में ही है और गौण रूप से नट आदि में ही है, तो उनके प्रेम को देखकर भला सामाजिक को कैसे अनुभूति होगी? यह इनके विषय में एक, इनके सिद्धांत में यही एक दोष रहा कि इन्होंने सामाजिक में जो दर्शक है उसमें रस की उत्पत्ति नहीं मानी या उनके अंदर रस की उत्पत्ति नहीं होती है, इस विषय में इन्होंने कोई विचार नहीं दिया। यह उत्पत्तिवाद भट्टलोलट का रहा। आगे हम अनुमितिवाद, अनुमितिवाद के विषय में पढ़ेंगे। अनुमितिवाद आचार्य भट्ट शंकुक का मत है, जिन्होंने रस को अनुमेय माना, अर्थात वो रस का अनुमान करते हैं। किसमें अनुमान करते हैं, इसी पर चर्चा है। आचार्य भट्ट शंकुक नैयायिक थे, अर्थात न्याय दर्शन को मानने वाले थे, न्याय मतानुयायी थे। इन्होंने संयोगात पद का अर्थ, रस सूत्र में जो संयोगात पद है उसका अर्थ अनुमाप्य अनुमापक संबंध माना और निष्पत्ति का अर्थ अनुमति किया है। आचार्य शंकुक ने नट में रस को अनुमेय माना, अर्थात रस मुख्य रूप से कहाँ था? मुख्य रूप से तो रस इन्होंने भी राम आदि अनुकार्य में ही माना, किंतु इन्होंने शंकुक ने नट में रस को क्या माना? अनुमेय माना, अनुमान किया।
इनके अनुसार जब रंगमंच पर किसी अभिनेता को अभिनय करते देखता है तो उसको वह राम ही समझ लेता है। अर्थात अनुकार्य राम आदि को नट में ही, नट को ही राम आदि समझ लेता है। यहाँ नट में जो राम की प्रतीति होती है, वह चतुर्विध ज्ञान से इतर लक्षण है। अर्थात जब हम सामान्य रूप से अपने गाँवों में, अपने क्षेत्र में हम लोग जब रामलीला देखते हैं तो रामलीला में हम जो पात्र राम का रोल निभा रहा है, अभिनय कर रहा है, हम उस पात्र को ही क्या समझ लेते हैं? राम समझ लेते हैं, सीता आदि समझ लेते हैं। तो यहाँ नट में जो राम की प्रतीति है, जो राम हम मान लेते हैं, वह चतुर्विध ज्ञान से इतर है। जो चतुर्विध ज्ञान बताया गया है, मिथ्या ज्ञान, सादृश्य ज्ञान, सम्यक ज्ञान और संशय ज्ञान, उससे अलग एक और प्रकार का ज्ञान होता है, वह है चित्र तुरग न्याय। तो आचार्य शंकुक इस चित्र तुरग न्याय के माध्यम से नट में राम की अनुमिति करते हैं। अब चित्र तुरग न्याय क्या है? तो कह रहे हैं जिस प्रकार चित्र में घोड़े को देखकर उस चित्र के वस्तुतः घोड़ा न होने पर भी वह घोड़ा है, इस प्रकार की प्रतीति होती है। अर्थात हम किसी चित्र में घोड़े को देखते हैं, अब वास्तव में वह घोड़ा आपके सामने उपस्थित नहीं है, फिर भी वह घोड़ा है, यह तो निश्चित है। इस प्रकार की जो प्रतीति होती है, वही प्रतीति उसी प्रकार जो अभिनय में राम आदि के उपस्थित न होने पर भी, राम तो अब यहाँ है नहीं, लेकिन राम के उपस्थित न होने पर भी राम का अभिनय करने वाले अभिनेता में सामाजिक को राम की प्रतीति होती है। अर्थात श्री शंकुक ने सामाजिक में रस को क्या माना? अनुमिति माना कि वह अपने अभिनेता आदि में राम का क्या कर लिया? अनुमान कर लिया कि यह अभिनेता ही, यह नट ही क्या है? राम है। तो अभिनेता जो है सामाजिक अभिनेता में ही क्या करता है? राम को अनुमिति कर लेता है, राम की प्रतीति कर लेता है। इस प्रकार सामाजिक जो होता है, जो दर्शक होता है, जो पाठक होता है, वह अभिनेता में ही, अर्थात उस अभिनेता में ही, उस नट आदि में ही रत, रति आदि का अनुमान करके, करते हुए रस का आस्वादन करता है। उत्पत्तिवाद में जहां उन्होंने रस की उत्पत्ति मानी, मुख्य रूप से रस कहाँ था? मुख्य रूप से रस अनुकार्य राम आदि में था, और गौण रूप से कहाँ था रस? गौण रूप से रस नट आदि में था, लेकिन सामाजिक में रस की उत्पत्ति होती है ये नहीं उन्होंने कुछ बताया। किंतु आचार्य शंकुक ने सामाजिक में रस की अनुमिति होती है यह बतलाया, लेकिन रस की अनुमिति तो हो नहीं सकती है, रस की तो अभिव्यक्ति होती है। इसलिए शंकुक का यह मत भी आगे नहीं रहा, इस पर बहुत ज़्यादा विचार नहीं किया गया। धन्यवाद।